आप अपने कार्यकाल से कितना संतुष्ट हैं?
मांग के अनुरूप मैंने काम किया। जिसने जो मांगा, जिस गांव ने जो समस्या बताई, उसको मैंने हल किया।
आपके विधानसभा क्षेत्र में बहुत से गांव ऐसे हैं जहां पानी की समस्या है।
दो हज़ार चौबीस तक जो है इसकी पूर्ण पूर्ण होने की संभावना है।
आपकी नज़र में सरकार कितना सफल हो पाई है?
तक के ऐसे मुख्यमंत्री छत्तीसगढ़ को नहीं मिला है।
लेकिन विपक्ष शराबबंदी न किए जाने को लेकर हमलावर हैं।
शराबबंदी जो है एक सामाजिक समस्या है, राजनीतिक समस्या नहीं है।
नमस्कार, मैं हूं शशिकला साहू और आप देख रहे हैं चुनाव को लेकर TNR न्यूज़ का खास कार्यक्रम सवाल जो आपका है। और आज हमारे साथ मौजूद है सिहावा विधायक डॉक्टर लक्ष्मी ध्रुव जी। मैम, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस खास कार्यक्रम में।
नमस्कार साथियों,
सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करने से पहले हम आपसे जानना चाहते हैं कि बाल्यकाल से लेके अब तक का सफ़र आपका कैसा रहा?
मेरा बचपन बहुत संघर्षपूर्ण था। हम लोग आठ भाई बहन, चार भाई चार बहन के बीच पले बढ़े हैं। मेरे पिताजी बहुत ज़्यादा समाज सेवी थे, अपने जीवन काल पूरा समाज के तहसील अध्यक्ष थे और कांग्रेस पार्टी के बीस सूत्री कार्यक्रम के जिला सदस्य थे। मेरी माताजी गृहिणी थी, बहुत मेहनती थी और हम लोगों को बहुत मेहनत करना सिखाई। मूलतः मैं किसान घर की बेटी हूँ और हम लोग किसानी के काम के साथ साथ पढ़ाई लिखाई का काम भी किए, अपने माता पिता का सहयोग किए। जब मेरा बचपन था तब मेरे कुछ भाई बहन शहर में पढ़ते थे और पिताजी की आमदनी केवल खेती थी, तो हम लोग केवल मूलभूत सुविधाओं के साथ ही अपनी पढ़ाई जारी रखे। लेकिन बचपन से लेकर अब तक मैंने बहुत संघर्ष किया है, काम किया है। मतलब कभी-कभी मुझे लगता है कि मेरा जीवन काम करने के लिए मैं पैदा हुई हूँ। बचपन में भी मैंने सब प्रकार के काम किए पढ़ाई के साथ-साथ, और शादी के बाद मेरी जिम्मेदारी बहुत बड़ी थी। मेरे हस्बैंड लोग भी आठ नौ भाई बहन थे, बड़ा परिवार था और अकेले सर्विस में थे, तो वो भी चुनौतीपूर्ण था पूरे परिवार को लेके चलना और पूरे परिवार के लोगों का पढ़ाई लिखाई और खान पान और स्वास्थ्य को लेकर हम लोग पूरा काम किए परिवार के लिए। और इस काम में मेरे पति ने बहुत सहयोग किया और उसी के सहयोग और उसी के प्रोत्साहन से ही मैं जो आगे बढ़ी हूँ। चूँकि मैं जॉब मुझे प्रोफेसर का मिला और मैं उनतीस साल तक पॉलिटिकल साइंस के पद पर काम करी हूँ साइंस कॉलेज दुर्ग में। और मेरे हस्बैंड भी असिस्टेंट कमिश्नर एक्साइज में थे और हम दोनों ने मिलकर अपने परिवार का भी उत्थान किया। और जब हमारी ज़िम्मेदारी ख़त्म हो गई, बच्चों का शादी ब्याह हो गया, तो हम लोगों को लगा कि हमारी एक और ज़िम्मेदारी है समाज की सेवा करना। चूँकि मेरा क्षेत्र बहुत पिछड़ा हुआ था, मैं बेलर के पास आम गाँव की रहने वाली हूँ और उस एरिया को देखती थी किसान पानी के लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत महसूस कर रहे थे और और ऐसी तमाम प्राथमिक चीज़ें थी जिसको करना बहुत ज़रूरी था। ऐसे में मुझे लगा कि राजनीति में आकर ही ये काम हो सकता है। तब हम दोनों ने मिलकर डिसाइड किया कि राजनीति में आकर हम काम करेंगे और मैंने जो है अपने पद से रिज़ाइन किया और रिज़ाइन करने के बाद पार्टी ज्वाइन की और पार्टी में भी मैंने बहुत काम किया और सर्वे में मेरा फर्स्ट नाम आया तो मुझे टिकट दिया। कांग्रेस पार्टी की मैं बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ कि उन्होंने प्रत्याशी चुनने में निष्पक्ष रूप से काम किया। पुराने भी नेता थे, लेकिन उन्होंने मेरी प्रतिभा और मेरे काम को देखकर और जो भी रिपोर्ट गया था उसके आधार पर टिकट मिला और मैंने चुनाव लड़ा और चुनाव में पैंतालीस हज़ार पाँच सौ बारह वोट से विजय हासिल हुई और उसके बाद से तब से लेकर मैं क्षेत्र के विकास के लिए निरंतर काम कर रही हूँ और आज मेरा पूरा पा, पाँच साल लगभग कार्यकाल पूर्ण होने जा रहा है। अब अगले इलेक्शन की तैयारी में है।
अब विधानसभा चुनाव के गिनती के दिन ही बचे हैं, आप अपने कार्यकाल से कितना संतुष्ट हैं? क्या कुछ आपकी उपलब्धि इन सालों में रही?
ये जो जनता की समस्याएँ हैं वो निरंतर रहता ही है, चाहे कितना भी काम करूँ। जब मैं विधायक बनी तो इस क्षेत्र में बहुत सारी परेशानियाँ थीं। सबसे पहले मेरे समक्ष प्रशासनिक चुनौतियाँ थीं, क्योंकि यहाँ की जनता बहुत त्रस्त थी प्रशासनिक अधिकारी कर्मचारियों से। सबसे पहले मैंने उसको ठीक किया। फिर उसके बाद जो है निर्माण कार्य और विकास कार्य और क्षेत्र की जनता के मांग के अनुरूप मैंने काम किया। जिसने जो मांगा, जिस गांव ने जो समस्या बताई उसको मैंने हल किया। निर्माण कार्यों के माध्यम से हल किया, प्रशासन के माध्यम से भी मैंने हल किया। लोगों के सब सुख दुख में भी मैं खड़ी रही और हमारे जो विभिन्न समितियां हैं उनके जब भी कार्यक्रम हुए वहाँ में मुझे बुलाया गया। यहाँ तक मड़ई मेला में भी बुलाया गया तो मैं गई, उनके साथ खड़ी थी। तो अभी तो और बहुत सारी समस्याएं हैं जो काम करना है हमें, लेकिन दो साल कोरोना काल के कारण हम कोरोना से लड़ते रहे और ढाई साल हमको काम करने का मिला है मौका। अभी और बचा है एक आध महीना, तो इतने में जो काम किए हैं, मैंने जो काम की हूँ, तो विधायक निधि का काम मैंने किया है। मध्य क्षेत्र आदिवासी विकास प्राधिकरण की मैं उपाध्यक्ष हूँ, तो वहाँ मुझे लगभग पाँच करोड़ रुपए वहाँ से भी मिला, उसका भी मैंने काम किया। ओबीसी प्राधिकरण से भी मुझे पैसा मिला, उसका भी मैंने काम किया। एसी प्राधिकरण से भी मुझे पैसा मिला, उसका भी मैंने काम किया। डीएमएफ से भी पैसा मिला, उसका भी काम किया। शिक्षा विभाग से भी हमने पैसा मांगा, उसका भी मैंने काम जो है अभी चालू है। पर्यटन विभाग से भी काम मिला, वो भी चालू है। लोक निर्माण विभाग से भी पैसा मिला, उसका भी काम चालू है। उद्यानिकी विभाग से मिला, उसका भी काम चालू है। तमाम जो विभाग है, हमने जहाँ जहाँ से पैसा मांगा है और उसका हमको पैसा मिला है क्षेत्र में, और जिसका परिणाम है कोई विकास दिख रहा है। नगरीय निकाय का भी काम हम कर रहे हैं, तीन करोड़ रुपए पर प्रतिवर्ष मिल रहा है। साथ ही साथ यहाँ स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट अंग्रेजी माध्यम स्कूल खुला है, चार स्कूल खुला है, तो उसका भी अच्छा रिजल्ट है, उस पर भी हमने काम किया। स्वास्थ्य में देखें तो स्वास्थ्य में भी प्राइज़ मिला है तीन हॉस्पिटल को, वो भी बहुत अच्छा काम हुआ है। इसके अलावा जो है आ, सबसे ज़्यादा काम जो है जल संसाधन विभाग का हुआ है, क्योंकि हमारा सिहावा विधानसभा क्षेत्र जो है नदियों का, बांधों का, पहाड़ों का क्षेत्र है और यहाँ बहुत ज़्यादा नाले और जलाशय में काम करना बहुत ज़रूरी था, तो उस पर हमने काम किया। और इसमें अभी कल मैंने जो है लगभग बीस करोड़ रुपए का भूमि पूजन जो है काम किया है। बोरबांधा जो डैम है मिट्टी से पटा हुआ है, जो क्षेत्र की बहुत बड़ी मांग थी। चुनाव के समय ही मुझे बोल दिया गया था कि आप विधायक बनेंगे तो ये काम कराना, तो वो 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 जो है समस्या जो है आ, हल हो गई है, भूमि पूजन हो गया है, तो जनता संतुष्ट है। और उसी तरह से जो है बटन हर्रा एक, बटन हर्रा दो, गोंदला नाला जलाशय, मोहमल्ला जलाशय, लहसुनवाही जलाशय, सिरुद खुर्द जलाशय, ये जितने भी तमाम जो परेशानियाँ थी वो हमारे जो माननीय मुख्यमंत्री ने नरवा गरवा घुरवा बारी छत्तीसगढ़ के चार चिन्हारी सबो ला सहयोग देबो संगवारी, इसके तहत जो है लाया गया था। तो नरवा योजना के तहत जो है यहाँ जल संसाधन विभाग के माध्यम से बहुत सारा काम जो है हुआ है और उस काम से जनता संतुष्ट है। इसके अलावा जो है आ, सड़क की बात कहूँ तो पीडब्ल्यूडी के विभाग के से जो है सड़क स्वीकृत हुई है। एक सड़क बहुत ख़राब था बीरगुड़ी टू कसपुर, और उधर बोरई भी पहुंचना था। माननीय मुख्यमंत्री जी आए थे, हमने मांग रखी, वो काम चालू है। उसी तरह से सांकरा टू जैतपुरी मांग, वो भी स्वीकृत हुआ है, माननीय मुख्यमंत्री ने दिया है और वो काम जो है अभी बरसात के बाद चालू होगा। उसी तरह से मेघा और सिंह से, से दुगली वाला जो मार्ग है वो 2019 से मैंने स्वीकृत कराया था, क्योंकि मैं चुनाव के समय ही देख चुकी थी बहुत ख़राब है और ये काम होना बहुत ज़रूरी है। लेकिन वो जंगल विभाग पड़ता है, स्वीकृति तो सरकार ने दे दी थी, लेकिन जंगल विभाग का परमिशन अभी मिला है तो वो काम जो है अब जो गांव-गांव के बीच है वो तो लगभग नाली वगैरह बन गया है और जैसे ही बरसात ख़त्म होगा स्वीकृति मिल गई है, वो भी काम जो है हो जाएगा। उसी तरह जब मैं वहाँ गई थी, मगरलोड मेरा ब्लॉक पड़ता है, तो जब मैं पहले बार मगरलोड चुनाव के बाद गई तो सुबह नौ बजे से निकली तो मैं पाँच बजे पहुँची। जहाँ देखो वहाँ नाला, वहाँ बाढ़, सड़क की स्थिति बहुत ख़राब, जगह जगह पानी भरा था, बहुत मुश्किल से पहुँची। मैंने माननीय मुख्यमंत्री जी से कहा कि इस मगरलोड ब्लॉक में जो है सड़क की बहुत दुर्दशा है, नल, नदी नाले हैं और यहाँ बहुत जीवन कष्टमय है। तो उन्होंने जो है तुरंत भूमि पूजन की स्वीकृति दी है एडीबी के माध्यम से, और नयापारा से लेकर के जो है भैना तक का जो सड़क जो बना है, इधर पांडुका से लेकर जो है मगरलोड तक का सड़क जो है, मतलब चारों ओर जो है मुख्य मार्ग का जो है बहुत अच्छा हो गया है। और एक अमलीडीह मार्ग है वो भी अभी स्वीकृत हुआ है। तो मेरा ध्यान चारों तरफ है और मैं चाहती हूँ कि जनता को हर प्रकार के सुख सुविधा दूँ और प्रधानमंत्री सड़क योजना के माध्यम से भी बहुत सारी सड़कें जो है बनी हुई है। उसी तरह किसानों के पंप ऊर्जीकरण ऊर्जा विभाग माननीय मुख्यमंत्री जी के पास थे, तो इसमें भी बहुत सारा काम जो है हुआ है और किसान जो है बोरिंग के माध्यम से भी पानी की बहुत ज़्यादा परेशानी थी, तो इस पे भी काम हुआ है। उसी तरह जब मैं बिजली विभाग की बात कहूँ तो जब मैं आई थी तो बहुत परेशानियाँ थीं। रोज़ मेरे पास शिकायत आता था, रोज़ दो बजे फ़ोन भी करते थे, तीन बजे फ़ोन भी करते थे। अब जंगल होने के कारण कहीं भी हवा आंधी तूफान में टूट जाता था तो लोगों को बहुत ज़्यादा दिक्कतें होती थी। मैं भी सोची कितनी ज़्यादा परेशानियाँ हैं, क्योंकि जो ट्रांसफार्मर है वो कम वोल्टेज वाला था, तो इसके लिए मैंने जो है चारों ब्लॉक में शिविर लगाया और शिविर के माध्यम से लोगों की परेशानियों को पूछा कि कहाँ कहाँ पर क्या क्या परेशानियाँ हैं बताओ।
उस परेशानियों को समझ करके मैंने उस पत्र के माध्यम से बड़े अधिकारियों और मंत्री के माध्यम से जो है सारी और विधानसभा में प्रश्न के माध्यम से जो है इन समस्याओं को काफ़ी हद तक दूर किया है। लेकिन अब चूँकि ये बिजली है, जहाँ आंधी तूफान हवा आता है या किसान अभी पानी नहीं गिर रहा है तो ज़रूरत से ज़्यादा बिजली चला देते हैं, तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही। तो बहुत ज़्यादा जो है इस परेशानी को दूर करने के लिए हमने जगह जगह जो है बिजली घर की मांग की है, वो भी बनना चालू हो गया है। तो इसमें भी हम लोग को काफ़ी सफलता मिली है।
आपके विधानसभा क्षेत्र में बहुत से गांव ऐसे हैं जहां पानी की समस्या है, आपने इसके लिए कितना प्रयास किया?
पानी की समस्या तो है, इधर सूखा एरिया है और जैसे गर्मी आता है तो मगरलोड क्षेत्र जो है साल्हे भाट से इधर कुकरेल से लेके पूरा मगरलोड एरिया बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। तो इसको भी मैंने प्रश्न उठाया विधानसभा में और इस बात को सुना गया। और अभी जो है सरकार की जो है जल जीवन योजना चल रहा है और जल जीवन योजना केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों के माध्यम से हो रहा है, दोनों के इसमें पैसे लगे हैं और 2024 तक जो है हर गांव में जो है नल जल योजना देने का प्रावधान है। फिर भी इधर सूखा की स्थिति को देखते हुए बड़े बड़े टैंक का निर्माण जो है वो भी स्वीकृति के लिए आया है, जैसे सांकरा है, आ, तीन चार जगह जो है इधर और है, आ, तो वो आया हुआ है, तो वो बन जाएगा। और ये 2024 तक अभी टंकी बना हुआ है, पाइपलाइन भी बिछ रहा है, तो 2024 तक जो है इसकी पूर्ण पूर्ण होने की संभावना है।
भाजपा कह रही है कि रमन सिंह के सरकार में सोंढूर नहर नाली का विस्तार हुआ, लेकिन कांग्रेस के शासन में यह लटक गया।
कांग्रेस सरकार जो है सोंढूर नदी का पानी टेल एरिया तक पहुंचाना चाहती थी, साढ़े आठ करोड़ का बजट दिया था और ये काम जो है चालू था। लेकिन भारतीय जनता पार्टी की जनपद अध्यक्ष है यहाँ दिनेश्वरी नेताम, ये दिनेश्वरी नेताम जो है वहाँ अलसी कन्हार के लोगों को ले ले करके जो है वहाँ जल सत्याग्रह करती थी, है ना। तो उसकी वजह से काम में बहुत डिले हो गया, तो बजट बढ़ गया। फिर उसके बाद जो है मैंने प्रश्न किया कि क्या यहाँ के किसानों को मुआवजा नहीं दिया गया था, क्योंकि 1980 की बात है। तब वहाँ बताया गया कि नहीं, इन लोगों को सबको मुआवजा दे दिया गया है। तब मुझे भी समझ में आ गए कि रा, राजनीति कर रही है। फिर जब मैंने उस कागज़ को दिखाया तो फिर वह जल सत्याग्रह या लोगों को उचकाने की बात या हड़ताल की बात जो है ख़त्म हुई। उसके बाद कार्य चालू हुआ, लेकिन जितना बजट आया था उसके अनुसार बन पाया और जो बजट आया था टेल एरिया तक पहुँचने पहुँचाने का, वो काम जो है अब कितना हुआ है कितना नहीं हुआ है ये जो है मैं जानकारी लूँगी, बाकी काम हुआ है।
अब भूपेश सरकार के भी पाँच साल पूरे होने वाले हैं, आपकी नज़र में सरकार कितना सफल हो पाई है?
मेरी नज़र में तो कहूँ कि अब तक के ऐसे मुख्यमंत्री छत्तीसगढ़ को नहीं मिला है और ना कभी मिलने वाला है।
वो माटी पुत्र है, किसान पुत्र है और छत्तीसगढ़ की जो ज़मीनी बातें हैं, स्थानीय समस्या हैं, वो जितनी अच्छी तरह से समझते हैं, कोई मेरे ख्याल से आज तक कोई नहीं समझा है। ठीक है? और इसीलिए उन्होंने चुनाव के समय नारा दिया था, छत्तीसगढ़ के चार चिन्हारी, नरवा गरवा घुरवा बारी, ये सबो ला सहयोग देबो संगवारी। और उसी को बेस मान करके, क्योंकि जब तक नीचे विकास नहीं होगा, ऊपर कैसे विकास की कल्पना करेंगे। जिस समय हम सरकार में आने वाले थे, किसान कर्जे से लदे हुए थे, खेती नहीं कर पा रहे थे, धान का उचित मूल्य नहीं मिल रहा था। इक्कीस सौ रुपये मांग किए थे धमतरी, इसी धमतरी में सारे किसान जो इकट्ठा हुए थे, रमन सिंह को मांग मांग किए थे कि इक्कीस सौ रुपये धान का कीमत दे दो। उसके बदले क्या मिला? लाठी, गोली, अश्रु गैस उनके ऊपर छोड़े गए। किसान हताश और परेशान थे, लेबर का दाम इतना ज़्यादा, खेती करना मुश्किल, लोग पलायन कर रहे थे। ऐसी स्थिति में भूपेश बघेल जी ने समझा और उन्होंने जो है हमारे घोषणा पत्र में ही मांग कर, उन्होंने लिख दिया था कि यदि कांग्रेस पार्टी की सरकार आएगी तो सबसे पहले किसानों का कर्जा माफ़ होगा, बिजली बिल हाफ होगा, किसान और धान की कीमत जो है राजीव किसान न्याय योजना के तहत पच्चीस सौ रुपये क्विंटल देंगे और तेंदू पत्ता जो है पच्चीस सौ था उसको चार हज़ार रुपये देंगे। ये मूल बातें थी, है ना। और उस बात को जैसे ही शपथ ग्रहण किए, दो घंटे के अंदर भी वो बात नहीं लगी, तुरंत जो है उसको घोषणा कर दिया और तुरंत जो है वो क्रियान्वयन हो गया वो काम जो है। और जिसकी बदौलत है कि आज किसान खुशहाल है, छत्तीसगढ़ में हताशा का वातावरण नहीं है। जैसे हम दूसरे प्रदेश में भी गए थे चुनाव के समय, देखे धान की कीमत मिल ही नहीं रहा है, कहीं बारह सौ कहीं ग्यारह सौ मिल रहा है। सबसे ज़्यादा यदि किसानों को कीमत देने वाला राज्य है तो वो छत्तीसगढ़ राज्य है और जिसके कारण छत्तीसगढ़ का बाज़ार भी सही है।
पिछले चुनाव में छत्तीसगढ़ के लिए 36 वादे कांग्रेस ने किए थे, लेकिन विपक्ष शराबबंदी न किए जाने को लेकर हमलावर है।
देखिए, छत्तीस वादे किए थे हम लोगों ने घोषणा पत्र में, एक आध वादे को छोड़ के लगभग लगभग हम लोगों ने सभी पे काम किया है। आप देख रहे थे चुनाव के पहले जितने भी सरकारी कर्मचारी थे सब आंदोलनरत थे, फिर उसके बाद चुनाव के बाद भी वो अपनी मांग पे अड़े रहे, सबकी मांगों को पूरा, ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जिसकी मांग को पूरा नहीं किया है।
सबकी मांगों को जो है पूरा किया है और सभी वादों को पूरा किया गया है। शराबबंदी की जहाँ तक बात है, शराबबंदी जो है एक सामाजिक समस्या है, राजनीतिक समस्या नहीं है। और यदि कोई पर, हमारे माननीय मुख्यमंत्री ने कह दिया है कि जो पंचायत ग्राम सभा में प्रस्ताव पारित कर देगा शराबबंदी का, वहाँ तुरंत बंद कर देंगे, है ना। तो ऐसे प्रस्ताव जा रहा है, वहाँ वो काम हो रहा है, और जहाँ नहीं जा रहा है वहाँ वो काम जो है आ, वो दी दिख रहा है। क्योंकि शराबबंदी करना वादा तो हम लोगों ने घोषणा पत्र में कहा था, और कैसे होगा वो भी हम लोगों ने बता दिया, और मुख्यमंत्री जहाँ जहाँ दौरे में गए थे वहाँ वहाँ भी बोले, और समिति भी बनाया गया है सभी दल का, लेकिन कांग्रेस पार्टी के लोग उपस्थित होते हैं, बाकी लोग कोई होते ही नहीं है, है ना, जबकि होना चाहिए। और सबसे ज़्यादा स्मगलिंग यदि दारू का किया, किया जा रहा है तो भारतीय जनता पार्टी के लोग ही कर रहे हैं, है ना। तो ये ऐसी स्थिति में अभी जो है एक स्थिति देखी गई आ, कोरोना के समय, कोरोना के समय बंद था, लेकिन कुछ लोग कुछ क्षेत्र में जो है जहरीली शराब पी रहे थे, कई लोग मर भी गए थे उसमें। तो लोग बाग जहरीली शराब का सेवन ना करें करके जो है एक साथ ही अभी नहीं हो रहा है। जैसे ही सिचुएशन लगेगा कि अब बंद करना है, तुरंत हमारी सरकार इसको बंद कर देगी, ये भी वादा पूरा हो जाएगा।
आपके क्षेत्र में राज्य सरकार की कौन कौन सी योजना का लाभ जनता ले रही है, इसे जरा बताइए।
माननीय मुख्यमंत्री जी ने और छत्तीसगढ़ सरकार ने जो योजना लागू की है, सभी योजनाओं का लाभ जो यहाँ मिल रहा है। राजीव गांधी किसान न्याय योजना का लाभ तो मिल रहा है, भूमिहीन मजदूर किसान न्याय योजना का भी लाभ मिल रहा है, मिल रहा है ना। तेंदू पत्ता का भी लाभ मिल रहा है, बिजली बिल हाफ का भी लाभ मिल रहा है। फिर इसके अलावा वन जो उपज है, वन उपज जो है, आ, समर्थन मूल्य जो है भारतीय जनता पार्टी के काल में सात था, अभी सिक्सटी सेवन हो गया, इसका लाभ मिल रहा है। कोदो कुटकी रागी मिलेट्स योजना का भी लाभ मिल रहा है। और वन संसाधन अधिकार, वन पट्टा, व्यक्तिगत पट्टा, वन संसाधन अधिकार, वन सामुदायिक अधिकार, और यहाँ तक अभ्यारण्य में भी मैंने मांग किया था, क्योंकि इधर अभ्यारण्य है तो अभ्यारण्य को भी वन सामुदायिक अधिकार, संसाधन अधिकार जो है दिया गया है और लाखों की संख्या में भी दिया गया है। अब चुनाव के बाद जो है वो संसाधन अधिकार अभी तो बांटने का काम हुआ है, अब उसका विकास नियमतः कैसे किया जाएगा, यदि हमारी सरकार बनती है तो उसको बहुत अच्छे से हम लोग डेवलप करेंगे और हमारे जो वन है उसको बहुत ही उसको अच्छे ढंग से जो है विकसित करके उसको रिच बनाएंगे।
है ना। तो वन संसाधन अधिकार का भी मिला है और स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट school English medium Hindi medium उसका भी लाभ जो है बच्चों को मिल रहा है। निःशुल्क पढ़ाई हो रहा है, किताबें मिल रही हैं, ड्रेस मिल रहा है, अच्छे इंफ्रास्ट्रक्चर बने हैं, बच्चे अच्छे ढंग से पढ़ाई कर रहे हैं, अच्छे टीचर भी मिले हुए हैं। तो शिक्षा व्यवस्था में एक प्रकार से आमूलचूल परिवर्तन हुआ है। प्रतियोगिता परीक्षाओं का फीस जो है युवाओं के लिए माफ़ हुआ है, उसको उसका भी लाभ मिल रहा है। इसके अलावा बेरोज़गारी भत्ता भी जो है हमारी सरकार ने कहा जिसकी आमदनी ढाई लाख रुपए तक है और वो बेरोज़गार हैं, उसको भी बेरोज़गारी भत्ता मिलेगी, वो भी मिल रहा है। और इसके अलावा जो है जो देवगुड़ी योजना है उसका भी लाभ मिल रहा है सब जगह। फिर इसके अलावा जो है जो कोटवार है, जो हमारी महिला स्वयं सहायता बहन है और आ, क्या बोलते हैं जो देव बैगा लोग हैं उनको भी जो है मिल रहा है। इसके अलावा जो है पंचायतों को, प्रत्येक पंचायतों को जो है मुख्यमंत्री जो त्यौहार का जो योजना है, त्यौहार मनाने के लिए प्रत्येक पंचायत को दस हज़ार दिया, उस योजना का भी लाभ मिल रहा है। तो तमाम जो योजनाएँ हैं, चाहे नगर पंचायत की बात हो, चाहे जनपद पंचायत की बात हो, चाहे पंचायत की बात हो, जो जो नियम के तहत है, जो योजनाएँ लॉन्च की गई है, वो सभी योजनाओं का लाभ जो है मेरे सिहावा विधानसभा में लोगों को मिल रहा है और सभी लोग इसका लाभ उठा रहे हैं। गोधन न्याय योजना का भी लाभ उठा रहे हैं, गोठान योजना का भी लाभ उठा रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी इस पर राजनीति करती है, लेकिन हमारे सरकार के समक्ष जो है गोधन जो योजना है वो गो सेवा से हटाकर आम जनता तक लाना था। उसमें जो है भारतीय जनता पार्टी के शासनकाल में गो सेवा आयोग, गो सेवा आयोग में यहाँ तक हड्डी भी नहीं बचाए, बहुत ज़्यादा स्थिति खराब थी, इसलिए जो है ये गोठान योजना लाया गया। और इस गोठान योजना के माध्यम से आप देख रहे हैं दस हज़ार से अधिक गोठान बनाए हैं। अब तीन साल में दस हज़ार से ज़्यादा गोठान है ना। तो पहला चरण में हमारा जो है ज़मीन को क्या करना था, आरक्षित करना था, क्योंकि अतिक्रमण हो रहा था। अगर आरक्षित नहीं करते तो गोठान रखने के लिए जगह नहीं मिलती है ना। तो आरक्षित करना पहले चरण में ज़रूरी था। गाय का पानी के लिए ज़रूरी था, पानी की व्यवस्था की गई। एक घेरा लगाना था कि दिन में जो है फसल को ये बर्बाद ना करे, बाहर ना घूमे करके जो है एक उनका दिन में, अब रात में तो नहीं था, दिन की व्यवस्था थी। तो ये सब पहले चरण में व्यवस्था की गई है। और गो, कुछ गोठान को ग्रामीण औद्योगिक विकास की तरह के त, के ढंग से जो है उसको विकसित करना था। तो बहुत जगह जो है उसको जो पंचायत ने बहुत रुचि दिखाई, जिनने डिमांड की कि हमारे गांव का गोठान ऐसा होना चाहिए, तो उसके अनुसार जो है करने का प्रयास किया गया और वहाँ लोगों को रोज़गार भी मिल रहा है। और छत्तीसगढ़ के प्रत्येक ब्लॉक में मेरे भी दो ब्लॉक है, नगरी ब्लॉक और मगरलोड ब्लॉक, तो चार जगह रीपा योजना का लाभ जो है लोगों को मिल रहा है। एक गट्टासिली में बना है, एक सांकरा में बना है, एक भेंडरी में बना है और एक जो है खिसोरा में बना है रीपा। तो रीपा के माध्यम से राजीव युवा किसान, राजीव जो युवा लोग हैं, युवा मितान के लोग को प्रशिक्षित किया जाएगा कि वो किस फील्ड में काम करना चाहते हैं और उसको उसी ढंग से जो उनको रोज़गार मिल सके करके उसको काम उस पर लाएंगे। अभी सबके लिए काम बटा हुआ है, इस एरिया में ज़्यादा क्या चीज़ है तो उस एरिया उसको कैसे उसका विकास किया जाएगा, ये सब चल रहा है योजनाएं जो है। तो जैसे ही आ, वो अभी चालू नहीं हुआ है, प्रशिक्षण मिल जाएगा, फिर वो जो है बन तो गया है लेकिन कई जगह चालू हुआ है, कई जगह अभी चालू होने का है, तो वो हो जाएगा। तो ऐसी आज तक किसी ने नहीं सोचा था, ये माननीय भूपेश बघेल की सोच है जो उन्होंने सोचा कि बेरोज़गारी यहाँ बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, इन बेरोज़गारों को जो आठवीं फेल है, दसवीं फेल है, ग्यारहवीं फेल है, उनको कहाँ आ, काम दिया जाएगा, ताकि उनका जो है मानसिक जो झुकाव है गलत तरफ ना जाए, उनका दिमाग जो है रचनात्मक दिशा की ओर जाए और वो काम सीखे, घर के लिए पैसे कमाएं, घर को चिंता से मुक्त करें। इस दिशा में उन्होंने सोचा और ये बहुत अच्छी पहल है और आने वाले समय में इसका रिजल्ट भी बहुत अच्छा होगा।
प्रदेश में ईडी और इनकम टैक्स के छापे पड़ रहे हैं। कांग्रेस आरोप लगा रही है कि केंद्र सरकार एजेंसियों का दुरुपयोग कर रही है।
केंद्र सरकार इसका दुरुपयोग कर रही है, वो भी शासन में थे, केंद्र सरकार में भी शासन थे। आ, जो शासन है, शासन का काम इतना ज़्यादा रहता है, काम करे कि ईडी और आईडी को ये जो इनकम टैक्स के जो एजेंसी है उसको जूझे। और ये सबके लिए बराबर हो तो अच्छा है ना, सबके लिए होना चाहिए ना, चाहे कांग्रेस हो चाहे भारतीय जनता पार्टी के लिए हो, बराबर काम करे तो आदमी बर्दाश्त करेगा। तो ये ईडी और इनकम टैक्स ऐसा लग रहा है कि बदला लेने की नीति के तहत जो है काम कर रहा है, ऐसा लग रहा है। भारतीय जनता पार्टी के ऊपर इतना आरोप है, वहाँ वो हाथ नहीं डाल रही है, है ना। और कांग्रेस के जितने भी संगठन के जो नेता हैं, जितने भी नेता हैं, है ना, जबरन जो है आ, ये जो है छापे डाल रहे हैं। और शासन को पता है जिस दिन माननीय मुख्यमंत्री का बर्थडे है, है ना, बर्थडे है, बर्थडे तक तक तक, तक को नहीं छोड़ा है। और बर्थडे के दिन उनके जो अधीनस्थ उनके लिए जो काम करते हैं उनके यहाँ छापा पाड़ना ये अच्छी बात नहीं है। छापा पाड़ना है तो सबके यहाँ पाड़े, जो उद्योग है जो गलत कर रहे हैं उसके यहाँ भी डाले, जो राजनीतिज्ञ है जहाँ गलत है वहाँ डाले, सभी के यहाँ बराबर करें ना, तो इसमें कोई आपत्ति नहीं है। केवल कांग्रेस पार्टी सत्ता में है तो सत्ता से तोड़ने के लिए, सत्ता को बिखेरने के लिए ऐसा काम करना ये बर्दाश्त से बाहर है मैम। तो ऐसा भावना नहीं होना चाहिए, है ना। क्या केंद्र में बैठे हैं सर्वे सर्वा हैं तो वहाँ के निर्देश के अनुसार ही होगा क्या है? छत्तीसगढ़ के शासन जो मुखिया है उनके भी तो बात सुन ले, क्या है कैसा है। तो ये छत्तीसगढ़ शासन के साथ बहुत बड़ा अन्याय हो रहा है और ये गलत है और जनता समझ रही है और आने वाले अभी चुनाव है 2023 में, इस पर जवाब दे देगी।
सिहावा विधानसभा क्षेत्र की बात की जाए तो यह एक आदिवासी बहुल इलाका है और आप मध्य क्षेत्र आदिवासी विकास प्राधिकरण की उपाध्यक्ष हैं, तो ऐसे में आप किन मुद्दों पर जोर दिया?
मैं मध्य क्षेत्र आदिवासी विकास प्राधिकरण के उपाध्यक्ष हूँ। मैंने पहले ही बताया कि उपाध्यक्ष होने के नाते मुझे पाँच पाँच करोड़ से ज़्यादा जो है बजट मिला था। तो सबसे पहले मैंने प्राथमिकता दी जो स्कूल टूटे फूटे थे, लाइब्रेरी नहीं थी, किचन जिसका ख़राब था, जो पढ़ने वाले बच्चे थे उनके सुधार में मैंने ध्यान दिया। फिर उसके बाद जो है जो दूर दूर दूरस्थ अंचल में रहते थे, जिसको सामुदायिक भवन की ज़रूरत थी उनको सामुदायिक भवन दिया, जिसको रंगमंच की ज़रूरत थी उसको रंगमंच दिया, जिसका गली ख़राब था उसको भी सुधारने का काम किया। जो जनता ने मांग किया उसके अनुसार मैंने काम किया और उन उस पैसे का उपयोग मैंने वहाँ किया।
विपक्ष गौठानों में भ्रष्टाचार का आरोप लगा रही हैं, इस पर आप क्या कहना चाहेंगी?
मैंने पहले ही बताया है कि अभी केवल गौठान के लिए ज़मीन आरक्षित करने वाली बात है, बहुत बजट उसमें नहीं लगा है, है ना। उसका घेरा हुआ है और घेरा के साथ साथ पानी की व्यवस्था की गई है। कुछ गोठान जो बड़े हैं वहाँ जैसे छिपली गोठान, छिपली गोठान को बहुत लाभ है। वहाँ की महिलाएँ जो है केचुआ पालन कर रही है, वर्मी कंपोस्ट बना रही है, साग भाजी भी लगा रही है, सुअर पालन भी कर रही है, मुर्गी पालन भी कर रही है, है ना। तो वो महिलाएँ जो है लाखों का कमा रही है पैसा जो है। और बाकी गोठान जो है अभी केवल वर्मी कंपोस्ट बना रही है। तो इसमें क्या है, जो पंचायत ज़्यादा ध्यान देगा, है ना। अब का इसमें क्या है, दोनों पार्टी के लोग हैं गोठान में, तो यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी राजनीति करती है, उनको बर्दाश्त नहीं हो रहा है कि गौ सेवा से हट के गोठान में आ गया है, है ना। तो वहाँ जो है पंचायतों को भड़काते हैं कि इसको मत करो मत करो, है ना। तो वो वो गोठान जो है केवल जो खुला हुआ है गोठान बना है, पानी और वर्मी कंपोस्ट वहीं तक है। और जो पंचायत जागरूक है वहाँ गोठान विकास की अवस्था में और वो अपना काम कर रहे हैं। और ये मैं कहती हूँ, ये गोठान योजना बहुत ही छत्तीसगढ़ की जनता के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है।
और इससे लोग जो है कम से कम रोज़ के सब्जी भाजी के लिए पैसा तो कमा रहे हैं, बीस पच्चीस रुपए तो मिल रहा है। कभी किसी ने सोचा था कि गोबर के दिन बहुरेंगे, दो रुपए किलो गोबर मिलेगा, आठ रुपए किलो वर्मी कंपोस्ट मिलेगा। तो ये जो है रासायनिक जो खेती जो कर रहे थे, ज़मीन खराब हो रहा था। मैं आपको बताती हूँ, नगरीय क्षेत्र में दुबराज बहुत फेमस था। आज दुबराज का धान का चावल जो है मैं खुद खा नहीं पा रही हूँ, मेरे घर में ही होता था, क्योंकि रासायनिक खाद पूरा मिल जा रहा है ना। उसके लिए शुद्ध गोबर खाद की ज़रूरत है, वर्मी कंपोस्ट की ज़रूरत है, है ना। ऐसी स्थिति में ये बहुत लाभप्रद है खेतों की मिट्टी को उर्वरा बनाए रखने के लिए बहुत ज़रूरी है वर्मी कंपोस्ट का प्रयोग करना, धीरे धीरे रासायनिक को बंद करना, क्योंकि इससे बीमारियाँ बहुत ज़्यादा गांव में, गांव में पहले बीमारियाँ बड़ी बड़ी नहीं होती थी, आज गांव में जाके देखो बड़ी बड़ी बीमारियाँ, कोई कैंसर से जूझ रहा है, कोई और किसी रोग से जूझ रहा है, बीपी और शुगर तो आम हो गया है, क्योंकि नेचुरल चीज़ जो है ये ख़त्म हो रहा है और रासायनिक ज़्यादा बढ़ रहा है। तो ऐसी स्थिति में माननीय मुख्यमंत्री ने जो काम कर रहे हैं, जो संदेश दे रहे हैं, शुरू में लोगों को लग रहा था, लेकिन अब उन लोगों को समझ में आ गया है और ये योजना बहुत महत्वपूर्ण है। आगे चल के इसका और विकास होगा तो गांव के लोग गांव में ही रोज़गार मिलेगा। तो इसको हम सब लोग को सपोर्ट करना चाहिए और इससे बेरोज़गारी में भी कमी आएगी।
मैं जानना चाहती हूँ कि क्षेत्र के समस्याओं के बारे में मुख्यमंत्री और मंत्रियों को आप बताती हैं तो उनसे क्या प्रतिक्रिया मिलती है?
कार्यकाल लगभग पूर्ण हो रहा है और मैं अपने कार्य से बहुत संतुष्ट हूँ। विधानसभा में भी मुझे बोलने का बहुत भरपूर मौका मिला। जो भी यहाँ की समस्या होती थी उसको मैं उठाती थी। जितने भी कैबिनेट के मिनिस्टर थे उनसे भी मेरा संबंध बहुत अच्छा है और जिस जिस समस्या को लेके गई, जो जो मांग लेके गई, सब मांग मेरा पूरा हुआ। और आज आप देख रहे हैं कि पैंतीस सौ करोड़ रुपए का जो है यहाँ विकास कार्य हुआ है, है ना। तो सब लोगों ने सुना, मेरी मांग को माना, दिया, है ना। स्कूल यहाँ एक सौ पचास स्कूल जो है एकदम टूटा फूटा था, पचास स्कूल डिसमेंटल करने लायक था, है ना। वो जो है पूरा बजट आया है और बन रहा है, अभी मरम्मत भी हुआ है और ये पचास स्कूल डिसमेंटल होके बन भी रहा है, है ना। तो हर व्यक्ति ने सुना है, हर मंत्री ने मेरी बात सुनी है। मुख्यमंत्री ने से जी जो मैंने मांग किया, मुख्यमंत्री को मैंने एक, एक बार आए थे तो मैं जाते जाते बोली थी कि साहब ये हमारा सिहावा विधानसभा पर्यटन के लिए अच्छा है, तो यहाँ पर एक आध मोटल बना देते तो बहुत अच्छा रहता। तो ये पहाड़ी पे बन रहा है मोटल पर्यटन विभाग के द्वारा। रामचंद्र जी के राम वन गमन पथ के तहत जो है मूर्ति भी जो है लगाई जा रही है। हो सकता है ग्यारह बारह को उसका लोकार्पण हो और जितने भी सप्तऋषि है उसका भी विकास हो रहा है। तो मैं नहीं समझती कि मेरी बात नहीं सुनी है, मेरी बात सुनी गई है। क्षेत्र की मैंने समस्या को रखा, मैंने जो है ये जो अभ्यारण्य क्षेत्र की भी समस्या को रखा कि वहाँ प्राथमिक समस्याएं हैं, उसको हल कर दीजिए। सर्वे करवा रहे थे, लेकिन ये भारतीय जनता पार्टी के छुटभैया नेता ने गलत आरोप लगा दिया कि ये विस्थापन करना चाहते, जबकि हमारा उद्देश्य जो है उसका विकास करना था, ठीक है। और अभी मैंने मूलभूत समस्या के तहत वहाँ काम भी किया है और उनकी जो बड़ी बड़ी मांगे हैं उसको मैंने वन समिति के माध्यम से केंद्र सरकार के पास भी भेजा है। तो यदि आ जाएगा, मोदी जी यदि स्वीकृति दे देते हैं तो वो भी बन जाएगा।
इस बार बीजेपी अपने 21 प्रत्याशी मैदान में उतार चुके हैं। श्रवण पूर्व विधायक श्रवण मरकाम को सिहावा से एक बार फिर टिकट दिया गया है, ये आपके लिए कितनी बड़ी चुनौती है?
अब चुनाव तो चुनाव होता है, लेकिन मैं नहीं समझती चुनौती है, क्योंकि मैंने पाँच साल काम किया है, लोगों के बीच रहा है, है ना। अब अभी तो हमारे यहाँ टिकट का वितरण नहीं हुआ है, लेकिन बीजेपी में टिकट का वितरण हो गया है। तो वो जब इधर गए थे मा, माडम सिली साइड, तो छब्बीस गांव के लोगों ने उसको भगा दिया, ठीक है। रिसगांव एरिया के लोगों जिनकी मांगे थी, अब केंद्र सरकार में मोदी सरकार है तो उसको मांग कर उसको पूरा करवाना चाहिए कि नहीं, तो वहाँ के लोग भी उसका विरोध कर रहे हैं। मगरलोड एरिया में भी जो है उसका काफ़ी विरोध चल रहा है। तो जनता की झुकाव के अनुसार मुझे किसी भी प्रत्याशी को टिकट मिले, मुझे नहीं लगता चुनौती है, और मुझे मिल जाए तो मेरे लिए तो नहीं है चुनौती। हाँ,
इस चुनाव में स्थानीय मुद्दे क्या कुछ होंगे?
स्थानीय मुद्दे मैडम यहाँ क्या है, बड़े झाड़ का जंगल है, है ना।
जी।
बड़े झाड़ के जंगल के कारण और जंगल के कारण हमारे लिए आ, योजनाओं को लाना और क्रियान्वित करना बहुत कठिन है, है ना, क्योंकि परमिशन नहीं मिलता।
जी।
अभी आवास के लिए जो है परमिशन नहीं मिल रहा है। केंद्र सरकार के इतने कठोर कानून है कि आवास जो ओबीसी है उसको पचहत्तर साल रहेगा तभी उसको मिलेगा, और ट्राइबल लोग को जो है दो हज़ार पाँच के पहले यदि उस ज़मीन में है तो मिलेगा।
जी।
तो ज़मीन के अभाव के कारण जो है विकास कार्यों को अंजाम देना एक विधायक के लिए बहुत चुनौतीपूर्ण कार्य है। फिर भी जनता की मांग जो है उसको हम वहाँ रखेंगे और स्थानीय आवश्यकताओं के अनुसार सबसे पहले तो हम लोग चाह रहे हैं कि जिला बने,
जी।
नगरी सिहावा जो है जिला बने। पहले तहसील नहीं था तो हमने दो तहसील बनाया, एक कुकरेल तहसील बनाया, एक बेलर तहसील बनाया, है ना। मगरलोड तो है ही, नगरी है ही, तो अब चार तहसील हो गया है।
हाँ।
तो हम लोग जो है पुलिस जिला और पुलिस जिला के नक्सलाइट बेल्ट है तो पुलिस जिला की मांग भी कर रहे हैं और जिला बनाने की भी मांग कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम लोग जिला बनाने के लिए काम करेंगे और जिला बन जाएगा, फिर उसके अनुसार जो हमारे पास जो ज़मीन है, जगह है, उसके अनुसार लोगों के डिमांड के अनुसार जो है, कांग्रेस हमेशा लोगों की डिमांड के अनुसार काम करती है। टिकट भी देती है तो जनता जिसको चाहती है उसी को देती है। तो जनता जो मांग करेगी उसको हम लोग करेंगे और प्राथमिक चीज़ें जो ज़रूरी ज़रूरी होगा उसको हम लोग पहले करेंगे।
इस बार कितनी सीट जीतने का अनुमान है आप?
अब हमारी पार्टी ने पचहत्तर का बार पार लगाया है नारा, इस बार पचहत्तर के पार, है ना।
जी।
तो माननीय मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने ज़मीनी लेवल पर इतना काम किया है कि जन जन के मन में जो है उसके प्रति प्रेम है और इसीलिए वो जन नेता है। तो जो नारा दिया है तो बिल्कुल सही नारा दिया है और इस बार हम लोग पचहत्तर सीट ला के रहेंगे ही, क्योंकि जनता का झुकाव और मन जो है बता रहा है, दिख रहा है, ज़मीन पे दिख रहा है।
जी।
अभी चुनाव आया नहीं है, चुनाव जैसे टिकट मिलेगी तो और परिदृश्य स्पष्ट हो जाएगा, लेकिन हम लोग कोशिश करेंगे पचहत्तर के पार आए।
चुनाव को कुछ ही दिन बचे हैं, ऐसे में आप अपने क्षेत्र के जनता के लिए ऐसा कौन सा कार्य है जिसे आप करना चाहेंगी?
मेरे क्षेत्र की जनता के लिए मैं सबसे पहला कार्य करना चाहूँगी कि जो हमारे छत्तीस गांव हैं अभ्यारण्य में, और उनकी जो एक पक्का सड़क की मांग कर रहे हैं उसको मैं पहले अगर परमिशन मिल जाए वो काम मैं पहले करना चाहूँगी। साथ ही उनका जो पुल पुलिया और बड़ा पुल है उसको बनाने का प्रयास करूँगी, क्योंकि वो क्षेत्र जो है इसके कारण आवागमन में भी उनको बहुत ज़्यादा बरसात में दिक्कत होती है। लेकिन हम, मेरी सरकार केंद्र सरकार के नियमों के कारण बंद गई है, तो केंद्र सरकार से मैं आग्रह करूँगी कि उसको परमिशन दें, वहाँ लोग रहते हैं, उनको मूलभूत सुविधा के लिए परमिशन दें तो हम वो काम कर सकेंगे ताकि उसको जीवन जीना आसान हो। ठीक है। साथ ही साथ मैं पर्यटन पे काम करना चाहूँगी, क्योंकि हमारा क्षेत्र जो है आप देख रहे हैं, आए होंगे जंगल जंगल आए होंगे, है ना, आयुर्वेदिक दवाइयों का भंडार है, ठीक है, डैम भी है, मुरुमसिली डैम है, दुधावा डैम है, सोंढूर डैम है। तो सोंढूर के क्षेत्र को पर्यटन के दृष्टिकोण से मैं, मैं डेवलप करना चाहती हूँ ना। और नर्मदा जो फाल है बहुत सुंदर है, इधर अंदर में जूरा तरह के अंदर अंदर में हो, तो उसको भी डेवलप करने का हम लोग प्रयास करें कि ताकि गंगरेल के यात्री जो है नरहदा डैम जाए और नरहदा डैम के बाद जो है वो आए जबर्रा का जंगल देखे, टीक का जंगल, आयुर्वेदिक औषधि को देखे। तो वहाँ जो है स्टे जो है होम स्टे वाला कार्यक्रम हम लोग चला रहे थे, शुरू किए हैं, तो अच्छा और डेवलप हो जाए तो अच्छा है। वहाँ से लोग मुरुम सिल्ली आए और मुरुम सिल्ली से जो है लोग जो है सिहावा आए। सिहावा आने के बाद जो है भगवान श्रृंगी ऋषि कर्णेश्वर और शीतला का दर्शन करें और वहाँ से दर्शन करने के पश्चात दुधावा डैम तो दो कांकेर ज़िला और हमारा दोनों है। हमारे ज़मीन में बना है, मेड़ उनका है, लेकिन <laughs> वो कांकेर के नाम से जाना जाता है। तो मैं चाहती हूँ जैसे गंगरेल का डेवलप हुआ वैसे दुधावा का भी डेवलपमेंट पर्यटन के दृष्टिकोण से करें। उसी तरह से सोंढूर का भी करें और उदंती अभ्यारण्य देखते हुए आदमी जो है वापस अपने घर जाए और उसको उसी ढंग से हम लोग डेवलप करेंगे तो एक बहुत अच्छा लगेगा। अपन जाते हैं, बाहर जाते हैं, ऐसी तो है ही, बस सुविधा देने की ज़रूरत है और उसको डेवलप करने की ज़रूरत है। तो मेरी इच्छा है ऐसे हो और ट्रैकिंग यहाँ पहाड़ है तो बच्चे ट्रैकिंग करें, तो ये भी मैं चाहती हूँ। तो आने वाले समय में जो है इस ढंग से हम लोग काम करेंगे। शुरुआत तो हो गई है, राम वन गमन पथ के तरह से शुरू हो गया है, अब उसको धीरे धीरे जो है हम लोग उसी दिशा में काम करने का प्रयास करेंगे। जाते जाते मैं क्षेत्र की जनता को संदेश देना चाहूँगी कि इधर चूँकि जंगल एरिया है, बहुत ज़्यादा थोड़ा सा नशा पान है, है ना, तो नशा पान ना करें, उच्च शिक्षा प्राप्त करें और जो भी समस्याएं हैं उसको अपने जनप्रतिनिधि को सौंप दें और अपना व्यक्तिगत और सामूहिक विकास करते हुए अपने जो संसाधन है उसको डेवलप करें। सरकार की बहुत सारी योजनाएं हैं, उसका लाभ लें और उस लाभ के साथ साथ यदि लाभ नहीं मिल रहा है तो जनप्रतिनिधि को बताएं, हम उनको बिल्कुल सहायता करेंगे, मदद देंगे, उनकी समस्याओं को सुनेंगे और जो हमारा मानव संसाधन है वो तन मन धन से विकसित हो, यही मैं कहना चाहूँगी।
तो ये थी हमारे साथ आज के इस कार्यक्रम में सिहावा विधायक डॉक्टर लक्ष्मी ध्रुव जी, जिन्होंने हमारे हर सवाल का जवाब बहुत ही बेबाकी से दिया। फिलहाल आज के कार्यक्रम में इतना ही। अगली बार फिर होगी आप सबसे मुलाकात, तब तक के लिए अनुमति दीजिए। नमस्कार।